हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से घर में ही हम अपने बाल को नेचुरली काला कैसे कर सकते हैं, मजबूत कैसे कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा थिक कैसे कर सकते हैं वो बताऊंगी। तो अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अगर आपके वाइट बाल भी हैं तब भी आप इस remedy को यूज़ करोगे तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। तो अगर आपने ये ट्राई कर लिया ना तो बहुत ही आसान तरीके से आपके जितने भी वाइट प्रॉब्लम, white hair की प्रॉब्लम है वो ख़त्म होगी। साथ साथ में अगर आपके डैंड्रफ है सर में तो वो भी ख़त्म होगा, बाल बहुत ही शाइनिंग करेंगे और साथ साथ में बाल ना लंबे बहुत होंगे। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है और मज़ा आने वाला है। बहुत ही आसान तरीके से ये remedy बनती है, घर में ही आप बना के तैयार कर सकते हो। आपको कोई भी बाहर की चीज़ लाने की ज़रूरत ही नहीं है, घर की चीज़ों से आप बना लोगे बहुत ही आसान तरीके से। और मैं इसमें ऐसे, इस remedy में ऐसे सामान यूज़ करूँगी जो आपके घर में और किचन में तो आसान तरीके से मिल ही जाए। तो मैं बनाना स्टार्ट कर लेती हूँ। सबसे पहले तो आप ये देख सकते हो बहुत ही आसान तरीके से homemade remedy है। इसके, इससे आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं होगा, हार्म नहीं होगा। तो आप इसको बहुत ही आसान तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको इस तरीके से पतीला ले लेना है। तो आप कोई भी बड़ा टाइप का ले सकते हो, छोटा टाइप का ले सकते हो। इसको कुछ लोग भगोनी भी बोलते हैं, कुछ पतीला भी बोलते हैं। तो ये मैंने ले लिया है, थोड़ा सा बड़ा साइज़ का लिया है मैंने, क्योंकि जो मैं ये remedy बनाने वाली हूँ, ये वाटर बनाने वाली हूँ, वो ना तो मैं स्टोर करने के लिए भी रखूँगी। आप इस remedy को स्टोर भी करके रख सकते हो, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी दो से तीन महीने के लिए। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको पतीला ले लेना है। इसमें चार कटोरी के लगभग पानी डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा बनानी है तो आप ज़्यादा बना सकते हो, नहीं तो आपको एक बार ट्राई करनी है तो आप ट्राई भी कर सकते हो। इसका फर्स्ट रिजल्ट, रिजल्ट ही बहुत ही अच्छा आएगा। तो सबसे पहले इस तरीके से मैंने एक कटोरी ले ली है, उसी की साइज़ से मैं पूरा चार चम्मच, चार कटोरी के लगभग इसमें पानी डालूंगी। तो मैं आपको एक बार रिकमेंड करूंगी इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को बनाकर आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। आपके बाल बिल्कुल काले होंगे, घने होंगे और बहुत ही अच्छी तरीके से मजबूत होंगे। क्योंकि क्या होता है ना, आजकल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है बालों के साथ, झड़ने लगते हैं किसी किसी लोगों के बाल, कुछ लोगों के बाल, और साथ साथ में बाल बढ़ते नहीं हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो उसी के लिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ। अगर आपके बाल बढ़ भी नहीं रहे, लंबे हैं, पतले हो रहे हैं, तो आप ये यूज़ कर सकते हो। आपके लिए ये वीडियो। तो इस तरीके से चार कटोरी के लगभग आपको पानी डाल देना है। उसके बाद ये मैंने एक चमचे के लगभग मैंने चाय पत्ती ले ली है। चाय पत्ती आपको चाय पत्ती नहीं लेनी है, इसमें मैंने थोड़ी सी, ये जो चाय पत्ती है उसमें मैंने थोड़ी सी तुलसी जो होती है ना वो सूखी हुई मैंने इस तरीके से डाल रखी थी। आपको ये दोनों ही चीज़ें ले लेनी है। तो इस तरीके से थोड़ी सी जो सूख जाती है ना तुलसी, उसको मैंने थोड़ा सा रब करके फिर इसमें डाला था चाय पत्ती के अंदर। तो एक चमची के लगभग चाय पत्ती लेंगे। ये मेथी दाना लेंगे हम। मेथी दाना आप जानते हो कितना अच्छा रहता है हमारे बालों के लिए, बालों को मजबूत करते हैं, साथ साथ में जितनी भी हेयर फॉल की प्रॉब्लम है वो भी कम करते हैं, डैंड्रफ को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देते हैं ये। तो इस तरीके से आपको डाल देना है। तो इस तरीके से मैंने एक एक चमचे दोनों लिए हैं, एक तो चम्मच चाय पत्ती की, एक चमचा मैंने लिया है मेथी का। तो ये लिया है मैंने चावल का पानी। चावल नहीं लेना आपको, चावल के पानी का काम आएगा। तो चावल आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो। तो चावल को मैं क्या करना है, क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ। तो चावल को आपको लेना है और फिर उसको धुल लेना है चावलों को अच्छी तरीके से, और फिर उसको ना नाइट के लिए, पूरे ओवरनाइट के लिए आपको ना पानी में भिगो देना है। तो उसी पानी का यूज़ करेंगे हम। तो ये देख सकते हो मैंने वही पानी लिया है, तीन चमचे के लगभग मैंने इसमें पानी डाल दिया, चावल का पानी।
चावल का पानी बहुत ही अच्छा होता है बालों के लिए, साथ साथ में ये बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो अगर आप इसको लगाओगे, ट्राई करोगे तो आपके बाल काले होंगे इससे। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और शाइनिंग आएगी बालों में, क्योंकि क्या होता है ना, कुछ लोगों के बाल अच्छे तो होते हैं बट शाइनिंग नहीं आती है, तो आप उसके लिए इसको ट्राई कर सकते हो। और इस remedy को अगर आपने रेगुलर यूज़ कर लिया ना तो आपके बाल, मैं बता रही हूँ, गारंटी से बढ़ेंगे बहुत ही अच्छी तरीके से। तो इस तरीके से जितनी भी मैंने चीज़ें ली थी ना, सबसे पहले उनको मिक्स कर लिया है। तो अभी आपको गैस बिल्कुल फ्लेम ऑन नहीं करना है, पहले इन सभी चीज़ों को आपको मिक्स कर लेना है। मैंने आपको सभी को रेशियो में बता दिया है सभी चीज़ों को, तो एक बार आप ट्राई कर सकते हो। अगर आपको कोई भी और भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं ज़रूर से रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। तो अब मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है, तो अब इसको पका पका लेंगे अच्छी तरीके से पानी को, और इसको 10 मिनट हो जाएंगे पानी को पकते टाइम। और मैं आपको एक बार रिकमेंड कर रही हूँ, एक बार ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा आपके बाल बहुत ही स्मूथ होंगे, साथ साथ में आपके बाल काले होंगे। अगर आपके वाइट बाल आ रहे हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, आपके लिए बहुत ही अच्छा है। और इसको ना कोई भी उम्र का इंसान लगा सकता है, तो आप बहुत ही आसान तरीके से बिना कोई झंझट के, बिना कोई परेशानी के लगा सकते हो। और मैं इसको आपको बोल रही हूँ, एक बार आप इसको ट्राई कीजिए और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अपना एक्सपीरियंस, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी remedy होने वाली है। और मेरी मम्मी और दादी तो यही यूज़ करती है, तो एक बार मैं आपको ये भी रिकमेंड करूँगी कि आप एक बार ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इस तरीके से ना अच्छी तरीके से सभी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया, आप ये देख सकते हो। तो अब मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम फुल कर देना है आपको, और फिर इसको ना पका लेंगे 5 से 7 मिनट के लिए। सबसे पहले तो पकाएंगे इसको। तो 5 मिनट हो चुके हैं, कलर इसका बिल्कुल चेंज हो चुका है, पहले थोड़ा सा येलो था, अब बिल्कुल रेड हो चुका है ये। तो अब इसमें डालेंगे हम कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते भी बाल काले करने के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ होती है, remedy होती है, तो एक बार इसको भी आप ट्राई कीजिएगा। कड़ी पत्ते मैंने थोड़े से सूखे हुए लिए हैं, आप चाहो तो हरे कड़ी पत्ते भी ले सकते हो, और कड़ी पत्ते की क्वान्टिटी आप ज़्यादा भी बढ़ा सकते हो। तो ये सभी चीज़ें ऐसी मैंने ली हैं जो आपके घर में आसान तरीके से मिल जाए। केवल चावल का जो पानी है वो भी आपके घर में आसान तरीके से चावल मिल जाते होंगे, आपको केवल ओवरनाइट के लिए पानी को रखना है भिगोकर, नहीं तो बहुत ही आसान तरीके से remedy बन के तैयार होती है। और इसको आप स्टोर करके रख सकते हो। सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपको एक बार आपको कोई झंझट नहीं होगी, आप इसको ना स्टोर करके रख सकते हो। तो ये मैंने पालक उबाल रही थी मैं, आप देख सकते हो थोड़ी सी, तो इसमें से हम पालक का जो पानी होता है ना वो ले लेंगे। इससे क्या होता है, इससे शाइनिंग अच्छी आती है बालों की, और ये बहुत ही अच्छे बालों को ग्रोथ करने में मजबूत करवाते हैं, और ये ग्रोथ बहुत ही अच्छी जल्दी हो जाती है बालों की अगर आप ये डालोगे तो। बट ये ऑप्शनल, अगर आपके पास पालक अवेलेबल नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हैं इसको। मैं तो आपको एक बार रिकमेंड करूँगी पालक का इस तरीके से पानी भी डालिए आप। तो इस तरीके से ये बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। 10 मिनट तक इसको मैंने पकाया था, गैस का फ्लेम अब मैंने कर दिया है बंद। बट इसमें से आप देख सकते हो इस तरीके से धुआं आ रही है अभी भी। तो इसको ठंडा कर लेंगे, आपको गरम-गरम नहीं लगाना है, नहीं तो बाल झड़ने की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, जो आपके बाल हैं वो भी उड़ जाएंगे। इसीलिए आपको इसको ठंडा करके लगाना है, बिल्कुल जैसे चिल्ड होता है ना पानी, उस तरीके से आपको लगाना है। तो मैंने सभी चीज़ें आपको बता दी, तब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और आपको अगर कोई और भी प्रॉब्लम है, कोई आपको रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ज़रूर करूँगी।
तो इस तरीके से अब इसमें डाल देंगे हम तेल। तो मैंने तो मेरे पास अभी बादाम का तेल अवेलेबल था, इसीलिए मैंने बादाम का तेल ले लिया है। आप इसमें सरसों का तेल डाल सकते हो या कोकोनट ऑयल डाल सकते हो। कोकोनट ऑयल डालोगे तो वो बहुत ही अच्छा होगा, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी आप कोकोनट ऑयल इसमें ले सकते हो। बट अभी मेरे पास वो था आलमंड ऑयल था, बादाम का तेल था, इसलिए मैंने बादाम का तेल डाल दिया है एक से डेढ़ चम्मच के लगभग। तो अभी इतना ही, अभी मैंने पूरा वो जो पानी था ना वो स्टोर कर लिया है, उसको डब्बे में डाल दिया है। आप स्प्रे से भी आप अपने बालों में स्प्रे कर सकते हो या आप नॉर्मली वैसे भी रख सकते हो। तो अभी तो मेरे इतना ही पानी काम आएगा बालों के लिए, तो अब इसको लगा लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से बन के तैयार हुआ है, आप ये देख सकते हो इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। तो अब इसको ना हम बालों में लगा लेते हैं। तो बालों में भी किस तरीके से लगाना है वो मैं आपको बता दूँगी। तो अभी मैंने अच्छी तरीके से बाल वॉश कर लिए थे, तो वॉश बालों में ही आपको लगाना है, ये नहीं है आपके बाल गंदे हैं आप उसी में लगा लो। आपको सबसे पहले बाल वॉश कर लेना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो मैं आपको बाल दिखा रही हूँ। तो अब इसमें हमारे को जितना भी सर रहता है ना उस, उसमें लगाना है सबसे पहले, क्योंकि हम जड़ से लगाएंगे बालों में, जड़ में लगाएंगे कुछ भी चीज़ तो वहीं से ग्रोथ होती है, वहीं से अच्छी और बहुत ही थिक हो जाएंगे आपके बाल। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और फिर अच्छी तरीके से मसाज कर लेनी है। पहले मैंने बाल वॉश कर लिए थे, मैं आपको बता देती हूँ, कोई भी कंडीशनर कोई भी शैम्पू से आप वॉश कर सकते हो। फिर आपको करना है क्या, मैं आपको बता देती हूँ, ये गीले बाल है ना उसी में आपको लगा लेना है ये। तो गीले बालों में आपको इस तरीके से ये लगा लेना है, पेस्ट जो है वो मैंने बनाया है वो, और फिर आपको अच्छी तरीके से मसाज करनी है। फिर इसको पंद्रह से बीस मिनट के रख के लिए रखना है और उसके बाद आपको दोबारा धोना है। बट इस टाइम आपको शैम्पू से नहीं धोना है। तो ये देख सकते हो मैंने अच्छी तरीके से लगा लिया, जैसे तेल लगाते हो ना आप सर में, उस तरीके से आपको लगा लेना है। तो मैं नीचे जो बाल है उनको भी, भी लगा रही हूँ। तो अभी मैंने थोड़ा सा इसमें कलर करवाया था बालों में, रेड कलर, तो इसीलिए आपको रेड कलर थोड़ा दिख रहा होगा। आप ब्लैक कलर भी रख सकते हो बालों में, बहुत ही अच्छे तरीके से ये आपके बाल थिक होंगे। तो आप ये देख सकते हो कितने थिक बाल हैं मेरे। तो ये इसको मैं ज़रूर ट्राई करती हूँ और ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी देती है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये बिल्कुल भी अच्छा लग रहा हो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मैं आपको रिकमेंड कर रही हूँ पर्सनली, ये बहुत ही अच्छा होता है। तो इस तरीके से ये देख सकते हो, मैं आपको बाल दिखा देती हूँ। तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से थिक बाल होते हैं इससे। और अभी मैंने धुल रखा था, इनको सुलझा नहीं रखा था, इसलिए ऐसे दिख रहे हैं। तो शाइनिंग भी आती है बालों में अगर आप इसको लगाओगे तो। तो अभी तो मैंने बिल्कुल सुलझाया नहीं है, जैसे शैम्पू किया था वैसे ही मैंने लगा लिया। और उसके अब पंद्रह से बीस मिनट बाद मैं दोबारा वॉश करूँगी, फिर बालों को सुलझा कर अच्छी तरीके से सुखाऊंगी। तो इस तरीके से कुछ चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना पड़ता है। आपको बालों की अच्छी तरीके से बालों को सुलझाना भी रहता है, चोटी बना के रखनी है। अगर आप गुथी हुई चोटी बनाओगे उससे भी आपके बाल बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।